तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं यूट्यूबर Neha Ashish तिवारी और Sachin Raj के बारे में। दोनों का रिश्ता आप लोगों को पता ही है, दोनों का बहुत ही ज़्यादा प्योर बॉन्ड है, सगे भाई बहन जैसा रिश्ता। ये सगे नहीं होकर भी सगे जैसे ही रहते हैं, जहाँ पर सचिन अपनी नेहा दीदी को बड़ी बहन की तरह मानते हैं और उनकी बहुत ज़्यादा इज्जत करते हैं, और वहीं पर नेहा आशीष तिवारी भी सचिन को अपने छोटे भाई की तरह मानती है। तो आज बात करने वाले हैं उस वीडियो की जो वीडियो वायरल हो रही है सोशल मीडिया में, जो नेहा की वीडियो है और ये वीडियो बहुत सारे रिएक्शंस चैनल्स के पास पहुंच गई है। दरअसल उस वीडियो में नेहा आशीष तिवारी मनीषा पे बहुत बुरी तरह चिल्ला रही हैं और इसके पीछे क्या रीज़न है वो किसी को नहीं पता, लेकिन सचिन के हाल ही में आए व्लॉग में सचिन ने इसका रीज़न बताया है कि आखिर क्यों उस वीडियो में नेहा दीदी इतना तेज़ चिल्ला रही थी और इस तरीके से मनीषा से बात कर रही थी। तो सचिन शुरुआत करते हैं। सचिन कहते हैं कि नेहा दीदी और मैं जब पहली बार मिले थे तो हमारा तब से ही बहुत ही ज़्यादा अच्छा और बहुत ही प्योर बॉन्ड बन गया था, एक भाई बहन वाला, जहाँ पर नेहा दीदी भी मेरी बातें सुनती थी और मैं भी नेहा दीदी की बातें सुनता था। लेकिन बहुत सारे लोगों ने नेहा दीदी को कंटेंट के रूप में यूज़ किया और जब नेहा दीदी और मेरा बॉन्ड अच्छा बनने लगा तो उन लोगों को दिक्कत होने लग गई। उन लोगों को लगने लग गया कि अरे मेरा कंटेंट तो मुझसे दूर जा रहा है, ये तो सचिन की बातें सुन रहा है, फलाना ढिमकाना। तो यहाँ पर सचिन कहते हैं कि सबसे पहले उन लोगों ने ये साजिश रची कि मुझे और नेहा दीदी को अलग-अलग किया जाए। तो उन्होंने सबसे पहला काम ये किया, मेरी वाइफ यानी कि मनीषा को भड़काना शुरू कर दिया मेरे और नेहा दीदी के रिलेशन को लेकर। तो उन्होंने ये कहना शुरू कर दिया कि सचिन को उनसे दूर रखा जाए, नहीं तो बदनामी होगी, ये होगा वो होगा। तो सचिन कहते हैं कि इन सब बातों से मनीषा काफ़ी ज़्यादा प्रभावित हो गई और फिर मनीषा और मेरी लड़ाई भी होने लगी इन चीज़ों को लेके। तो फिर सचिन कहते हैं कि एक दिन उन्हें नेहा दीदी का कॉल आता है और वो कहती हैं कि सचिन क्या हो गया, आजकल तुम ज़्यादा बात क्यों नहीं कर रहे। तो सचिन कहते हैं कि मैंने कहा कि मनीषा को दिक्कत होती है अगर मैं आपसे बात करता हूँ, और सारी चीज़ें मैंने नेहा दीदी को खुल के बता दी। उसके बाद नेहा दीदी को बहुत ज़्यादा गुस्सा आया। उन्होंने कहा तुम मेरी बात डायरेक्ट मनीषा से कराओ। और फिर नेहा दीदी की मनीषा से वीडियो कॉल में बात हुई और तभी नेहा दीदी मनीषा पे चिल्ला उठी और कहने लगी तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई, तुम सोच कैसे सकती हो इतना बुरा। और भी बहुत कुछ मनीषा से कहा नेहा आशीष तिवारी ने। और जाहिर सी बात है कि तुम किसी भली महिला के बारे में इस तरीके से सोचो और इस तरीके की बातें करो, वो भी भाई बहन के बॉन्ड के ऊपर, तो किसी को भी गुस्सा तो आएगा। लेकिन वहाँ पर मनीषा की भी गलती नहीं थी, क्योंकि मनीषा के पति हैं सचिन, तो मनीषा को भी बहुत बुरी तरीके से भड़काया था। लेकिन फिर बाद में दोनों की सुलह हो गई और फिर दोबारा से सचिन और नेहा के रिलेशन ठीक होने लगे। लेकिन फिर भी लोगों को चैन नहीं आया।
लोगों को फिर भी दिक्कतें होती रही, ऐसा सचिन बताते हैं। सचिन कहते हैं जब सब कुछ ठीक हो चुका था, सब कुछ नॉर्मल चल रहा था, नेहा दीदी अपनी लाइफ में आगे बढ़ रही थी, तो उन लोगों ने ये वीडियो वायरल कर दी, जो कि अभी बहुत सारे रिएक्शंस चैनल के पास पहुंच गई है, ताकि मेरी भी बदनामी हो और नेहा दीदी की भी बदनामी हो। तो सचिन कहते हैं कि और ज़्यादा इन पे वीडियो बने और फालतू की अफवाह फैले, इससे पहले मैं ही सभी बातें क्लियर कर देता हूँ। इसलिए सचिन ने अभी ये वीडियो बनाकर सारी बातें क्लियर करी कि क्यों उस वीडियो में नेहा दीदी इतना गुस्से में मनीषा से बात कर रही है। तो यहाँ पर सचिन ने किसी का भी नाम तो नहीं लिया कि आखिर किसने ये सब करा, कौन ये वीडियो सर्कुलेट कर रहा है, कौन कुछ नहीं करके भी बहुत कुछ कर रहा है, लेकिन ये तो साफ-साफ जाहिर है कि सचिन यहाँ पर किसकी बात कर रहे हैं। तो दोस्तों आप लोगों को इस बारे में क्या कहना है, आप लोगों को क्या लग रहा है कि कौन है इन सब के पीछे, कमेंट करके ज़रूर बताएं।